नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको शाही पनीर बनाना सिखाऊँगी। इसके लिए मैंने दो बड़े टमाटर काट कर तैयार किए हैं। 250 ग्राम पनीर को टुकड़ों में काट लिया है। आधा इंच अदरक का टुकड़ा और चार पाँच लहसुन की कली, इसके साथ ही दो बड़े प्याज भी काट लिए हैं। एक कटोरी दही, एक मुट्ठी काजू और थोड़े से खड़े मसाले हैं जिसमें दालचीनी, तेज़पत्ता, साबुत मिर्च, लौंग, काली मिर्च आदि है। अब सबसे पहले एक कढ़ाई में तेल गर्म होने रखेंगे एक चम्मच और इसमें खड़े मसाले डाल देंगे। खड़े मसाले डालने के बाद में इसमें जो अदरक और लहसुन है वो डालकर मैं इसमें प्याज डालूँगी और प्याज डालने के बाद में इसमें टमाटर डाल दूँगी। टमाटर डालने के बाद में मैं इसमें थोड़ी सी हल्दी का पाउडर, एक चुटकी हल्दी और आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल दूँगी और इसे आधा मिनट तक खिलाऊँगी और एक मुट्ठी काजू है वो भी इसमें ऐड कर दूँगी। एक मिनट हम इसे सॉफ्ट होने तक पका लेंगे। उसके बाद में आधा गिलास पानी डालकर एक उबाली ले लेंगे। अब मैंने गैस की फ्लेम बंद कर दी है और जो ये खड़े मसाले डाले थे इन्हें हम अलग निकाल कर रख देंगे। अब इसे हम मिक्सी में डालकर इसका पेस्ट तैयार कर लेंगे। पेस्ट भी तैयार हो गया है और जो दही है इसमें मैं थोड़ी सी हल्दी और आधा चम्मच धनिया पाउडर डालकर इसे भी अच्छे से फेंट रही हूँ। और गार्निशिंग के लिए मैंने हरी मिर्च, अदरक के टुकड़े और हरा धनिया काट कर तैयार कर लिया है। अब एक पैन में मैं एक चम्मच तेल डाल रही हूँ और तेल गर्म होते ही थोड़ा सा जीरा डालकर हमें इसमें आधा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर डालना है। लाल मिर्च डालते ही तुरंत हम इसमें पेस्ट डाल देंगे और उसके साथ ही दही भी डाल देंगे। अब इसे आप हिलाइए, पेस्ट में उबाली आने लगी है तो मैंने इसमें नमक और थोड़ी सी चीनी, आधा चम्मच चीनी और एक चुटकी गरम मसाला ऐड कर दिया है। अब जो पनीर के टुकड़े थे वो हम इसमें डाल देंगे। पनीर के टुकड़े डालने के बाद में हम इसे ज़्यादा नहीं पकाएँगे, केवल दो मिनट के लिए पकाएँगे, वरना हमारे पनीर के टुकड़े टूट जाएँगे। दो मिनट पकाने के बाद में गैस की फ्लेम बंद करते ही मैं इसमें हरा धनिया डाल दूँगी और ताज़ी क्रीम और हरी मिर्च के टुकड़े, अदरक के टुकड़े से हम इसकी गार्निशिंग कर देंगे। यह लीजिए हमारी गर्मा गर्म शाही पनीर की सब्ज़ी तैयार है। इसे आप गर्मा गर्म सर्व कीजिए।